हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाएंगे suji ka chilla। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, नए हैं, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो फ्रेंड्स, ये चीला बहुत ही हेल्दी बनेगा क्योंकि इसमें ना बहुत सारी वेजिटेबल्स ऐड करने वाले हैं हम। ऐसे तो वेजिटेबल्स मतलब बच्चे ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इसमें डाल के बनाएंगे तो खा लेंगे। तो यहाँ पे चीला बनाने के लिए हमने लिया है एक कप सूजी और एक कप पानी डाल के मिक्स कर देंगे। तो जितना हमने सूजी लिया है उतना ही पानी लिया है अभी, और मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम रख देंगे दस मिनट के लिए रेस्ट पे, ताकि सूजी हमारी बहुत ही अच्छे से फूल जाए, एकदम सॉफ्ट हो जाए। जो भी पानी हमने डाला है सूजी दस मिनट के बाद देखेंगे तो सारा पानी ऑब्जॉर्व कर लेगी। तो ये हम फेंट के मिक्स करके मतलब कि रख दे रहे हैं दस मिनट के लिए। उसके बाद में चेक करते हैं। सूजी को हमने साइड कर दिया है और यहाँ पे हमने लिया है पचास ग्राम पनीर। पनीर को हम ग्रेट कर लेंगे, बारीक वाली साइड से ग्रेट कर लेंगे। और ये भी हम ऐड करने वाले हैं चीला में। अगर आपके पास है तो डाल दीजिएगा, नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ये हम सारा पनीर ग्रेट कर लेंगे बढ़िया से। ये देखिए, तो ये देखिए सूजी भी दस मिनट हो चुका है। सूजी भी हमारे बिल्कुल एकदम से सॉफ्ट हो चुकी है मलाई जैसी। तो यहाँ पे हमने लिया है नमक, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है ज़रूर से कमेंट में बताइएगा। तो यहाँ पे हमने लिया है बारीक कटी हुई गाजर, एक गाजर हमने बारीक काट ली है और एक हरी मिर्च ले ली है, वो भी बारीक सी काट ली है। और यहाँ पे लिया हमने एक शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ। और अब हम डालेंगे टमाटर, वो भी बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। तो अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए सूजी कितने अच्छे से फूल गई है और बैटर हमारा जो है एकदम मक्खन जैसा तैयार हो गया है, बढ़िया सा सॉफ्ट। तो यहाँ पे अभी हमें थोड़ा सा पानी डालना डालना है क्योंकि सूजी जो है गाढ़ी हो गई है।
यहाँ पे हमने डाल दिया है एक चम्मच जीरा, ये चाट मसाला एक चम्मच। अब मिक्स कर देंगे सभी चीज़ों को फिर से। फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी होता है ये वाला चीला, क्योंकि इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स ऐड हो जाती हैं। आप इसमें ना पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं और गोभी वगैरह जैसे लौकी भी घिस के डाल सकते हैं, तो बहुत हेल्दी बनता है। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है, क्योंकि सूजी जो है हमारी गाढ़ी लग रही थी, चीला बनाते नहीं बनती, तो इसलिए थोड़ा सा पानी डाला है। अब डाल देंगे यहाँ पे कटी हुई हरी धनिया और मिला देंगे। देख सकते हैं बढ़िया सा कलरफुल हमारा suji ka chilla बनेगा। देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है बैटर हमारा। तो यहाँ पे हमने लिया है नॉन स्टिक तवा और लगा दिया है घी। अब चम्मच से बैटर डाल के फैला देंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा बन रहा है हमारा suji ka chilla. तो एकदम हमने गोलाई में फैला दिया है तवे पे। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मतलब बड़ा नहीं बन पाया है, क्योंकि वेजिटेबल्स हैं ना इसमें, तो मतलब फैलाते नहीं बन रहा, तो इसलिए छोटा ही बन पाया है। तो अब हम साइड से लगा देंगे घी चारों तरफ से, ताकि छूटने में आसानी हो। और इसके बाद में ना हम डालेंगे ऊपर से थोड़ा सा चीज़ और पनीर, तो बहुत ही हेल्दी पराठा बनेगा। सॉरी चीला, बहुत ही हेल्दी चीला बनेगा। तो ये अब हम डाल देंगे पनीर, बढ़िया अच्छे से पनीर लगा देंगे ऊपर से। तो आप लोग देख सकते हैं कितना हेल्दी और स्वादिष्ट चीला बन रहा है, बहुत ही मज़ेदार। अब ढक के हम दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देख सकते हैं पलट के हम दूसरी साइड से सेंक लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे वीडियो हमारा स्किप हो गया है, दूसरी साइड जो पलट के सेंका है हमने वहाँ का वीडियो स्किप हो गया है। तो आप लोग जब बनाइएगा तो पलट के सेंक लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर से।
आप लोग पलट के दूसरी साइड से ज़रूर सेंक लीजिएगा। तो पनीर बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा पनीर में। तो ये देखिए, हमने दूसरी साइड से सेंक लिया है, लेकिन सॉरी दोस्तों वीडियो स्किप हो गया है। तो लीजिए friends, super tasty, super healthy chilla बनके तैयार है। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपीज आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। Bye bye.